हेलो फ्रेंड्स, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि क्रूड ऑयल और USOIL में क्या हमारे टारगेट्स रहेंगे और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इम्पैक्ट डालेंगी। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 21 फरवरी 2024 को यानी कि वेडनेसडे को क्या रहेगा क्रूड ऑयल में, कौन सी ऐसी न्यूज़ हैं जो कि इम्पैक्ट डालेंगे इसके ऊपर और क्या रहेंगे हमारे टारगेट्स। तो यहाँ पर सबसे पहले हम पिछली वीडियो की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको आज हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसके ऊपर आ, मैंने आपको अपडेशन दिया था जो डाटा साढ़े आठ बजे आना था और साढ़े आठ बजे जो डाटा आना था उसके लिए मैंने आपको कहा था कि उसके बाद जो है वो ठीक नहीं है क्रूड ऑयल के लिए। और मैंने आपको कहा था कि क्रूड ऑयल की जो डिमांड है उसकी वजह से शो होता है कि उसकी जो डिमांड है वो कम होती है और डिमांड शो कम होने का मतलब है कि क्रूड ऑयल जो है वो उसकी वजह से नीचे को गिरेगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि उस डाटा के आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना नीचे ये गिरा है। जो मैंने आपको टेलीग्राम पर अपडेशन दिया था उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इतना बड़ा यहाँ पर गिरावट हमें देखने को मिली है। तो I hope आपने प्रॉफिट अच्छा अर्न किया होगा यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ता है जब डाटा आता है और उसका हम सही समय पर जो है ट्रेड जब हम लेते हैं। तो यहाँ पर अब क्रूड ऑयल में सबसे पहला कारण तो यही है कि यहाँ पर अपोजिंग फोर्सेस लग रही हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पहले नीचे को आया, उसके बाद यहाँ पे थोड़ा ऊपर को गया, फिर वापस नीचे को आया। तो नीचे को आने का जो कारण है वो यही है कि यहाँ पर जो डिमांड है वर्ल्ड वाइड वो यहाँ पर कम होती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि जो इंटरेस्ट रेट हैं वो लगातार जो कंट्रीज़ हैं वो बढ़ा रही हैं और फेड का भी अभी जो उन्होंने इंडिकेशन दी है उनका यही कहना है कि वो अभी इस उसमें नहीं है कि वो अपना इंटरेस्ट रेट कम करें। तो अगर इंटरेस्ट रेट कम नहीं करेंगे तो कंपनीज़ को लोन जो है वो अधिक इंटरेस्ट रेट पर मिलेगा, जिससे कि वो ज़्यादा लोन नहीं इकट्ठा कर पाएंगी। ज़्यादा लोन नहीं होगा तो ज़्यादा प्रोजेक्ट शुरू नहीं होंगे, ज़्यादा प्रोजेक्ट शुरू नहीं होंगे तो कंपनी को प्रॉफिट्स कम होंगे और प्रोडक्शन भी कम होगी, जब as a result crude oil की डिमांड भी कम हो जाएगी। तो इसकी वजह से जो क्रूड ऑयल है उसमें यहाँ पर हमें गिरावट उसकी वजह से देखने को मिल रही है। लेकिन बीच बीच में थोड़ा जो ऊपर की ओर को मूव कर रहा है वो है मिडिल ईस्ट की टेंशन। मिडिल ईस्ट में लगातार जो है मैंने आपको कल भी बताया था, तो लगातार जो है वो टेंशन्स बढ़ती जा रही हैं और जिसकी वजह से यहाँ पर जो क्रूड ऑयल है उसकी सप्लाई में दिक्कत आ सकती है। एज अ रिजल्ट यहाँ पर थोड़ा ऊपर की ओर को भी ये मूव कर रहा है। तो यहाँ पर दोनों ही तरफ की फोर्सेस लग रही हैं और शाम को जो डाटा आया था साढ़े आठ बजे वो मैंने आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी अपडेशन दे ही दिया था और वो इंडिकेट करता है कि यहाँ पर जो कंपनीज़ हैं उनकी जो ग्रोथ है वो कम हो रही है और इसकी वजह से जब ग्रोथ कम होगी तो वो क्रूड ऑयल की जो डिमांड है वो भी कम ही करेंगे। तो उसकी वजह से यहाँ पर देख सकते हैं कितनी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। तो ये सब चीज़ें हैं जो कि इम्पैक्ट डाल रही हैं फ़िलहाल क्रूड ऑयल के ऊपर और नेक्स्ट डे भी ऐसा मिला जुला ही रहने वाला है। अगर आपने हमारे डाटा वाली वीडियो नहीं देखी है दोस्तों तो हम आपके लिए वो वीडियो डेली लेकर के आते हैं, आप उस वीडियो को ज़रूर देखा कीजिए, क्योंकि नेक्स्ट डे ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती हैं पर्टिकुलर टाइम्स पर, जिस टाइम पर्टिकुलर डाटा आना होता है और क्रूड ऑयल में पर्टिकुलर मूव्स आते हैं, तो उस टाइम के लिए आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए। यहाँ पर आई बटन में आपको वो वीडियो मिल जाएगी, आप उस वीडियो को देखिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो वहाँ पर भी आपको वो वीडियो मिल जाएगी। और दोस्तों हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसे अगर आपने अभी भी ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो वहाँ पर हम आपको लेटेस्ट अपडेट्स देते रहते हैं। और दोस्तों अब हम यहाँ पे लेवल्स की बात कर लेते हैं क्रूड ऑयल में। तो ऊपर की तरफ को यहाँ पे सिक्स फोर फोर फाइव के ऊपर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आने दीजिए, अगर आती है तो फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रह सकता है वो है ये लेवल, और जो ये लेवल है वो है सिक्स फोर सिक्स नाइन का लेवल। और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET उसके बाद हमारा सिक्स फाइव डबल ज़ीरो का यहाँ पर नेक्स्ट TARGET ये रह सकता है। तो ये है ऊपर की तरफ के। और उसके बाद अगर ये इससे ऊपर जाता है तो यहाँ पर बहुत डाटा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, जो कि ऐसे आने की संभावना लग नहीं रही है कोई स्ट्रॉन्ग डाटा। और रेसिस्टेंस इसे टेक्निकली यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अब इसके बाद मिलेगा, इस लेवल के बाद, तो उसके ऊपर जो है काफ़ी रिस्की रहेगा। और डाउन साइड के लिए यहाँ पर आप इस लेवल के नीचे रेड कैंडल की क्लोजिंग आने दीजिए। यहाँ पर अगर आपको इस लेवल के ऊपर रेड के नीचे रेड कैंडल की वन आवर वाली कैंडल की क्लोजिंग आती है सिक्स थ्री एट फोर के नीचे, तो फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ रहेगा वो रहेगा सिक्स थ्री सिक्स वन का। और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है वन आवर वाली तो नेक्स्ट TARGET six three four zero का हमारे यहाँ पे रह सकता है। तो जब आप क्रूड ऑयल में ट्रेडिंग करते हैं दोस्तों mcx में, तो आपको काफ़ी हैवी मार्जिन रखना पड़ता है लाखों में। जो छोटे ट्रेडर्स होते हैं, जो नए ट्रेडर्स होते हैं, उनके लिए काफ़ी दिक्कत होती है उसकी वजह से। तो आपके लिए सॉल्यूशन है कि आप USOIL में ट्रेडिंग कीजिए। USOIL में ट्रेडिंग कोई भी कर सकते हैं, इसमें आपको फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। सबसे पहला फ़ायदा तो यह है कि सिर्फ साढ़े चार डॉलर से आप ट्रेडिंग की शुरुआत कर सकते हैं। और साथ ही गैप अप और गैप डाउन की यहाँ समस्या नहीं आती, क्योंकि यहाँ मार्केट जो है वो कंटिन्यूटी में चलती रहती है ट्वेंटी थ्री आवर्स, जो कि ज़्यादा है mcx से। और यहाँ पे आपको ट्रेडिंग आवर्स भी ज़्यादा मिलते हैं। और ट्रेडिंग करने के लिए जो सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है वो है एक्सनेस का प्लेटफॉर्म। फॉरेक्स ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म जो है आपने कोई और यूज़ नहीं करना एक्सनेस के अलावा, क्योंकि मैं सालों से इसका इस्तेमाल करता हूँ और मुझे भी मैं मैं अपने एक्सपीरियंस से भी बोलता हूँ। और आप गूगल पे अगर सर्च करेंगे, दुनिया में सबसे ज़्यादा वॉल्यूम्स जो होती हैं फॉरेक्स में, जो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला प्लेटफॉर्म है वो एक्सनेस ही है। क्यों? क्योंकि इनका जो कस्टमर केयर सपोर्ट है बहुत ही ज़बरदस्त है। कोई भी दिक्कत अगर आपको आती है तो आपका कस्टमर केयर सपोर्ट हमेशा वहाँ पर साइड में आपको चैट बॉक्स में आप लिखिए, आपको सॉल्यूशन मिलेगा। विड्रॉल में समस्या है, कोई डिपॉजिट में समस्या है या किसी और तरह की समस्या है, वो सारी की सारी यहाँ पे सॉल्यूशन आपको मिलता है। और साथ ही।
जो है एक्सनेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ध्यान रखता है इस चीज़ का कि आपका ट्रेड ऑन टाइम हो, एग्जीक्यूट ऑन टाइम हो, तो ये सारी चीज़ें आपको जो है Exness पर मिलेंगी। और साथ ही यहाँ पर बाकी जो प्लेटफॉर्म्स हैं कहीं बैन भी हो चुके हैं और कहीं जो है वो भरोसेमंद नहीं है। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ Exness, और आपकी हेल्प के लिए यहाँ पर आई बटन में मैंने वीडियोस बना रखी हैं, कैसे अकाउंट ओपन करना है, कैसे मनी ऐड करनी है, कैसे विड्रॉ करनी है, वो वीडियो आपको आई बटन में भी मिल जाएंगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे वहाँ पर भी मिल जाएंगी। और दोस्तों जो आपने Exness के वेब पेज पर पहुँचने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर सबसे ऊपर आपको लिंक मिलेगा Exness का, उस पर क्लिक कीजिए और सीधा आप वेब पेज पर पहुंच जाएंगे Exness के, और वहां पर अपना फॉर्म फिल कीजिए, जैसे जैसे वीडियो में बताया है वैसे अपना अकाउंट ओपन कर लीजिए। तो दोस्तों अब हम USOIL की लेवल्स की बात कर लेते हैं। तो USOIL में अगर 77.55 के ऊपर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर 77.82 रहेगा, और इसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET 78.07 रहेगा, और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो 78.30 हमारा यहाँ पर नेक्स्ट TARGET रहेगा। जबकि डाउन साइड के लिए यहाँ पर आप इस लेवल को 76.88 के नीचे रेड कैंडल की अगर क्लोजिंग आती है तो फिर उसके बाद नेक्स्ट TARGET हमारा यहाँ पर 76.70 यहाँ पर रहेगा। और इसके अलावा बाकी जो हमारे जो लेवल्स हैं वो यहाँ पर 76.49 का नेक्स्ट हमारा जो लेवल है वो यहाँ पर रहेगा, अगर इसके नीचे भी रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो। तो दोस्तों ये है वीडियोस और I hope आपको ये वीडियो पसंद आ रहे हैं। अगर वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और जितना हो सके वीडियो को उतना शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि आप जब लाइक करते हैं वीडियो को तो हमारा मोटिवेशन है वो और ज़्यादा इंप्रूव होता है और हम आपके लिए और बेहतरीन वीडियोज़ लाने की कोशिश करते हैं। तो ये वीडियोज़ आपको सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई जा रही हैं, हम सेबी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर्स नहीं है, तो ट्रेड लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से आप ज़रूर सलाह लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then have a nice day, good bye.